दोस्तों, आई या फिर मक्खी बनाते वक्त अगर वायर इस तरह से हैं, इस तरह से बाहर आ रहे हैं, मतलब कि ये कि कंडक्टर के साथ साथ इंसुलेटर भी बाहर आ जाते हैं, तो आपका जो मक्खी है वो अच्छे से नहीं बन पाता है। और अगर आप मक्खी अगर अच्छे से बनाते हो तो फिर आपका दो परसेंट जो रिप्लेसमेंट है वो कम हो जाता है। इसीलिए मक्खी बनाते वक्त इन सब बातों का ध्यान रखें, ना ही ज़्यादा कम, ना ही बहुत ज़्यादा बनना चाहिए और ना ही इस तरह से। मिलते हैं जल्द ही। जय भगवती।